दोस्तों 2024 आते ही हुंडई ने अनाउंस कर दिया Hyundai Creta Facelift 2024 के आने का। दोस्तों बहुत समय से यानी एक साल से ज़्यादा हो गया इस गाड़ी का वेट किया जा रहा था। अब फाइनली क्लियर हो गया है हुंडई की न्यू क्रेटा आने जा रही है, क्योंकि इस गाड़ी की बुकिंग्स खोल दी गई हैं। पच्चीस हज़ार रुपये देके आप न्यू क्रेटा को बुक कर सकते हैं। अब देखिए बात आई, हम बुक तो कर सकते हैं, लेकिन ऐसा क्या खास है न्यू क्रेटा में, किन वेरिएंट्स में आएगी, कौन-कौन से कलर ऑप्शंस मिलेंगे, इंजन ऑप्शन, ट्रांसमिशन, सब कुछ दोस्तों आज के अपने इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं। Car Duniya से मैं विनी फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूं। तो चलिए टाइम नहीं वेस्ट करते हैं, शुरू करते हैं अपने इस वीडियो को। देखिए जुलाई 2015 में पहली बार इंडिया में लॉन्च हुई Hyundai Creta, 2020 में फेसलिफ्ट वर्जन आया। आ, तब से अब तक यानी लॉन्चिंग से अब तक दोस्तों साढ़े नौ लाख क्रेटा की यूनिट सेल हो चुकी है। Best selling mid size SUV रही आठ सालों से। तो दोस्तों इसके पीछे रीज़न रहा है क्रेटा की बेहतर performance, bolder look, comfortable settings, refined engine, even जो है बेटर माइलेज और बेस्ट रीसेल वैल्यू। अब दोस्तों 2024 में भी कई सारे मेजर चेंजेस के साथ क्रेटा फेसलिफ्ट आने जा रही है। देखिए यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आपने वीडियोस चेक करे होंगे जिसमें इंडोनेशिया वाली क्रेटा को बताया जा रहा था कि ये सेम क्रेटा इंडिया में आएगी, लेकिन ऐसा नहीं है। इंडोनेशिया वाली क्रेटा और इंडिया में जो क्रेटा लॉन्च होने जा रही है उसमें कई सारे चेंजेस हैं। फिलहाल मैं बात करता हूँ अगर हम इंडियन क्रेटा की जो कि 2024 में आने जा रही है तो यहाँ पे काफ़ी सारे चेंजेस किए जा रहे हैं। अगर आप इस गाड़ी का फ्रंट लुक चेक करेंगे तो देखिए ग्रिल में कई मेजर चेंजेस हैं। इवन जब ग्रिल के ऊपर की तरफ चेक करेंगे तो horizon LED positioning and DRL lights इस गाड़ी को फ्रंट से कंप्लीट डिफरेंट लुक दे रही है। इस तरह के कुछ लाइट हुंडई की वरना में भी देखने को मिलती हैं। इवन हेडलैम्प्स का सेटअप भी चेंज किया है। ये क्वाड एलईडी हेडलैम्प्स जो कि नीचे की तरफ नए लुक के साथ प्लेसमेंट पे मिलेंगे। बम्पर्स में भी चेंजेस फ्रंट में देखने को मिल रहे हैं। इवन साइड प्रोफाइल्स में कुछ माइनर चेंजेस कह सकते हैं, यहाँ पे कुछ कैरेक्टर लाइंस में चेंज होगा और डेफिनेटली यहाँ पे एलॉय व्हील्स की सेटअप में चेंज किया जाएगा, यानी एलॉय व्हील्स की डिजाइन को चेंज किया जाएगा। अब बात करते हैं रियर प्रोफाइल की, तो देखिए पीछे भी जो है आ गई हैं एलईडी कनेक्टिंग टेल लैम्प जो कि फ्यूचरिस्टिक डिजाइन बनाती है इस गाड़ी को। पीछे भी बम्पर्स में जो है चेंजेस कई मेजर किए गए हैं, स्किड प्लेट्स भी यहाँ पे चेंज दिख रही है। इंटीरियर की बात करते हैं तो दोस्तों इंटीरियर्स में भी 2024 क्रेटा में काफ़ी सारे चेंजेस आएंगे। सबसे पहली बात देखिए जो इमेज अभी सामने आई है उस हिसाब से दिख रहा है कि जो उसमें 10.25 इंच का म्यूजिक सिस्टम है और 10.25 इंच का डिजिटल क्लस्टर को एक सिंगल स्क्रीन पे बनाया है। यहाँ पे बिल्कुल एक जैसा पैनल दिखाई देगा, उभरा हुआ यहाँ पे क्लस्टर कर दिया है। तो ये पैनल कंप्लीट नए सेटअप के साथ है। इवन ऑटोमेटिक एसी वाला पैनल भी, भी देखिए यहाँ पे कई सारे चेंजेस किए गए हैं। फ्यूचरिस्टिक कॉकपिट लाइक फील यहाँ पे मिलेगा। स्पेसियस कंफर्टेबल केबिन दोस्तों 2024 की क्रेटा में रहेगा। बाकी दोस्तों बात करते हैं अगर हम सेफ्टी को लेकर, तो देखिए 2023 के कई सारे अपडेट्स में Hyundai Creta में बहुत सारे features को स्टैंडर्ड किया।
यहाँ पे six air bags, electronic stability control, vehicle stability management, hill assist control, even ISOFIX seats और चारों डिस्क ब्रेक जैसे सेफ्टी Features Hyundai की क्रेटा में स्टैंडर्ड हो गए। तो ये सारे Features तो 2024 की जो क्रेटा आएगी उसमें तो रहेंगे ही रहेंगे। इवन अडास लेवल टू जैसे कि किया सेल्टॉस या फिर हुंडई वरना में आ रहा है, उस तरीके का अडास आपको इसमें भी देखने को मिल सकता है 17 अडास के Features के साथ। इतना ही नहीं, 360 degree camera, front parking sensors की भी पूरी उम्मीद है 2024 की क्रेटा में आ जाएगा। बाकी देखिए जो रेगुलर Features चले आ रहे हैं जैसे कि फ्रंट में ventilated seats, wireless charger, cruise control, automatic AC, rear AC vent, blue link, even panoramic sunroof, ये सारे Features तो कंटिन्यू रहेंगे 2024 की क्रेटा में। डायमेंशंस की बात करेंगे तो देखिए कोई बहुत मेजर चेंजेस डायमेंशंस में नहीं आएंगे। फिलहाल अभी हुंडई ने डायमेंशंस के बारे में कुछ भी क्लियर नहीं किया है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इस गाड़ी के इंजन, ट्रांसमिशन, कलर ऑप्शंस और वेरिएंट्स के बारे में। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको इंजन के बारे में बता दूं जिसमें कंफ्यूजन चला रहा था कि क्या 2024 की क्रेटा में डीजल आएगा या नहीं, क्लियर हो गया है। दोस्तों डीजल आएगा, पेट्रोल आएगा, इवन यहाँ पे पेट्रोल में एक नया और इंजन देखने को मिल रहा है। तो थोड़ी सी डिटेल में बात करते हैं। तो देखिए 1.5 लीटर का पेट्रोल इंजन रहेगा जो कि एमपीआई पेट्रोल इंजन प्रेजेंट में क्रेटा में आ रहा है, वही सेम रहेगा। सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन और आईवीटी ऑटोमेटिक में आएगा। पावर बनाएगा 115 पीएस का, टॉर्क है 143.8 एनएम का। वहीं पे 1.5 लीटर का Kappa turbo GDI petrol engine, जिनको चाहिए पावरफुल परफॉर्मेंस उनके लिए आ गया है ये इंजन वापस से 160 पीएस पावर और 253 एनएम टॉर्क के साथ। इसमें आपको मिलेगा seven speed DCT automatic, dual clutch automatic transmission आएगा। तो एडवांस ट्रांसमिशन, एडवांस इंजन वाली गाड़ी वापस से आ गई है। अब आई डीजल की बारी। 1.5 लीटर का same CRDi technology based diesel engine आएगा जो कि प्रेजेंट में क्रेटा में चल रहा है। आ, सेम पावर बनाएगा 116 पीएस का और सेम टॉर्क रहेगा 250 एनएम का। ये रहेगा सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन और सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक में। तो यहाँ पे इंजन के बारे में मैंने आपको बता दिया, ट्रांसमिशन आप समझ गए, मैनुअल, ऑटोमेटिक, डीसीटी ऑटोमेटिक और एटी, सारी चीज़ें आपको इसमें मिलेंगी। सारे ट्रांसमिशन सेम आ रहे हैं। आईएमटी दोस्तों नहीं उतारा, इंटेलिजेंट मैनुअल ट्रांसमिशन जो डिसकंटिन्यू कर दिया था वो 2024 में भी नहीं देखने को मिलेगा। चलिए अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा वेरिएंट्स की। तो वेरिएंट्स में यहाँ पे प्रेजेंट वाली क्रेटा जैसी ही लगभग वेरिएंट्स जो है कंटिन्यू रहेंगे 2024 में, थोड़ा बहुत चेंजेस है दिखा देता हूँ। तो देखिए क्रेटा स्टार्ट होगी ई वेरिएंट से, उसके ऊपर आएगा ई एक्स, एस वेरिएंट, फिर एस ओ या फिर एस ऑप्शनल वेरिएंट कह सकते हैं। इसके ऊपर आएगा S x, S x take, ये एक नया वेरिएंट Hyundai लेकर आ रही है। और एस एक्स ऑप्शनल यानी S X O top most variant रहेगा, जिसमें ऑटोमेटिक्स जो है दोस्तों जहां तक एस ऑप्शनल वेरिएंट से शुरू हो जाएंगे। इसमें single tone and dual tone colour options रहेंगे, जिसमें डुअल टोन कलर्स जो हैं वो एस एक्स वेरिएंट से मिलने लगेंगे। और टर्बो पेट्रोल इंजन जो है वो आएगा सिर्फ इसके top most variant S X optional में, जिसमें single tone and dual tone colours रहेंगे। चलिए यहाँ पे single tone and dual tone की बात कर रहे हैं तो कलर्स के बारे में बता दें, क्योंकि यहाँ पे भी थोड़े बहुत चेंजेस किए गए हैं। तो सिंगल टोन कलर्स टोटल दोस्तों इस गाड़ी में आपको मिलेंगे छः।
Abyss black, robust emerald pearl, ये एक नया कलर इसमें उतारा जा रहा है। बाकी फेरी रेड, रेंजर खाकी जो कि अभी तक क्रेटा के एडवेंचर एडिशन में आता था, इसको अब रेगुलर कर दिया गया है। Atlas white, titan grey metallic. इसके अलावा एक डुअल टोन कलर की चॉइस रहेगी, atlas white with black roof. तो यहाँ पे दोस्तों इतनी चीज़ें इन्फॉर्मेशन थी वो तो मैंने आपको बता दी हैं। प्राइसिंग के बारे में और बता देता हूँ। तो देखिए प्राइस की अगर बात करेंगे, अगर हम प्रेजेंट क्रेटा के प्राइसिंग की बात करेंगे तो पेट्रोल वेरिएंट शुरू होता है 10.87 लाख से लेके 17.89 लाख तक। वहीं पे डीजल वेरिएंट शुरू होता है 11.96 लाख से लेके 19.20 लाख एक्स शोरूम तक। तो ये है प्रेजेंट में क्रेटा का प्राइस। बाकी देखिए प्राइसिंग्स जब नए features आएंगे, नए क्रेटा आएगी तो कहीं ना कहीं प्राइस इंक्रीमेंट थोड़ा बहुत देखने को मिल सकता है। फिलहाल अभी इस गाड़ी की प्राइसिंग्स क्लियर नहीं है, तो प्राइस क्लियर होंगी लॉन्चिंग में। लॉन्चिंग डेट बताई जा रही है 16 जनवरी 2024। तो अगर इस तारीख को गाड़ी लॉन्च होती है तो प्राइस जैसे क्लियर होंगे मैं आपके सामने ले आऊँगा। इवन और भी कोई डिटेल्स आएगी तो वो भी आपके सामने जल्द से जल्द लेकर आऊँगा। जैसे फिजिकल गाड़ी आ जाएगी तो फिजिकल गाड़ी पे रिव्यू करेंगे, कंपैरिजन्स करेंगे, बहुत सारे क्रेटा के और वीडियोस मैं लाने जा रहा हूं। आज के मेरे इस वीडियो में बस इतना ही था। आगे के वीडियोस के नोटिफिकेशन दोस्तों आपको तभी मिलेंगे जब आप Car Duniya चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देंगे। तो जाने से पहले जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अपने नए रिव्यू के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना रखिए ख्याल। Thank you.
इस दुनिया में बस हम दो हैं, दुनिया जिनकी दीवानी है। आ रहे हैं हम दोनों।